Rajkumar Bollywood इंडस्ट्री के असाधारण अभिनेताओं में से एक थे। उन्होंने अपने फिल्मी करियर में कुछ अद्भुत भूमिकाएं निभाईं। अपने सफल पेशेवर जीवन के अलावा मुखर अभिनेता हमेशा अपने निजी जीवन के बारे में बहुत निजी थे। उनके लिंकअप्स, अफेयर्स या परिवार की बहुत सारी कहानियां नहीं हैं, लेकिन बॉलीवुड की दो अभिनेत्रियों के प्रति उनका प्यार किसी से छिपा नहीं था। वह बॉलीवुड की ड्रीम गर्ल हेमा मालिनी के कट्टर प्रशंसक थे। रिपोर्ट्स के मुताबिक जब राज को फिल्म लाल पत्थर ऑफर हुई तो उन्होंने डायरेक्टर एफ सी मेहरा से आग्रह किया कि इसमें हेमा मालिनी को उनके अपोजिट कास्ट किया जाए। जब दोनों एक साथ फिल्म में काम कर रहे थे तो राजकुमार हेमा मालिनी के प्यार में पागल हो गए। हेमा राज की एक्टिंग, उनके अनोखे अंदाज और उनके काम से भी प्रभावित हुई। फिल्म की शूटिंग पूरी होने और बड़े पर्दे पर रिलीज होने के बाद राज ने हेमा मालिनी को शादी का प्रस्ताव भेजा। उसने प्रस्ताव ठुकरा दिया। ऐसा कहा जाता है कि जब हेमा ने उनके प्यार को स्वीकार नहीं किया तो राज का दिल टूट गया था। फिर भी हेमा कई साक्षात्कारों में राज को अपने पसंदीदा सहकलाकारों में से एक बताती है। राज की दूसरी प्रेमिका खूबसूरत अभिनेत्री मीना कुमारी थी। उन्हें अपनी फिल्म पाकीजा के सेट पर मीना से प्यार हो गया। यह एक प्रतिष्ठित फिल्म थी जिसे दर्शकों के लिए बड़े पर्दे पर आने में सोलह साल लग गए। ऐसा कहा जाता है कि शूटिंग के दौरान राज के मन में मीना कुमारी के लिए भावनाएं आने लगीं। वह इस कदर प्यार में थे कि कुछ रिपोर्ट्स के मुताबिक ऐसा कहा जाता है कि राज कई बार एक्ट्रेस की खूबसूरती में खोकर अपने डायलॉग भूल जाते थे। उस दौरान मीना कुमारी की शादी उनकी फिल्म के डायरेक्टर कमाल अमरोही से हो चुकी थी। चूंकि राज इस बात से अच्छी तरह वाकिफ थे कि मीना शादीशुदा हैं, इसलिए उन्होंने कभी भी अपने दिल की बात खुलकर नहीं कही और अपनी भावनाओं को अपने तक ही सीमित रखा। बाद में अपने जीवन में राज को अंततः जेनिफर में अपना प्यार मिला, जो एक एंग्लो इंडियन और एक एयर होस्टेस थी। उन्होंने हिंदू रीति रिवाज के अनुसार अपना नाम बदलकर गायत्री रख लिया। उन्होंने शादी कर ली और जीवन भर एक दूसरे के साथ रहे और उनके तीन बच्चे हुए।